नीतीश सरकार ही फर्जी है तो आंकड़े भी फर्जी होंगे। वक्त 24 घंटे का और बढ़ोतरी बहत्तर प्रतिशत से भी ज्यादा। जी हां, जब से मौत के आंकड़ों को अस्पष्ट किया गया है, bihar सरकार की तरफ से विपक्ष की ओर से सवाल खड़े किए जा रहे हैं। लगातार उसको लेकर चर्चा हो रही है bihar के सियासी गलियारों में और एक बार फिर से नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने अपनी बात दोबारा दोहराई है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि अभी भी ये आंकड़े सही नहीं बल्कि गलत हैं। गलत इस रूप में है क्योंकि जितनी आंकड़े अभी दिखाए जा रहे हैं इसमें भी बीस फीसदी से ज्यादा मौत है, क्योंकि जिस तरीके से कोरोना संक्रमण bihar में पांव पसार रहा था, जो त्राहिमाम की स्थिति bihar में देखने को मिल रही थी, इससे यह स्पष्ट कहा जा सकता है कि आंकड़ों में तो घोटाले किए ही गए हैं, उन्हें छुपाया गया है, झूठ बोला गया है। और यही वजह है कि मैंने हमेशा इस बात को लेकर चर्चा की, अपनी आवाज बुलंद की और इसके बावजूद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सिर्फ और सिर्फ झूठ ही बोला है। इतना ही नहीं, उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को नसीहत तक दे डाली है कि इतना भी झूठ नहीं बोलिए कि आप अपने ही झूठ के तले दब जाएं, बोझ तले दब, दब जाएं। क्या कुछ लिखते हैं तेजस्वी यादव, पहले देखिए। नीतीश जी इतना झूठ मत बोलिए और बुलवाइए कि उसके बोझ तले दबने के बाद कभी उठ ना पाए। जब फंसे तो एकदम से एक दिन में चार हजार मौतों की संख्या बढ़ा दी। नीतीश सरकार मौतों का जो आंकड़ा बता रही है उससे बीस गुना अधिक मौतें हुई हैं। नीतीश सरकार ही फर्जी है तो आंकड़े भी फर्जी ही होंगे। यानी कि पूरी तरीके से एक बार फिर से तेजस्वी यादव ने इस बात की चर्चा कर दी है कि नीतीश सरकार फर्जी है और इनके आंकड़े भी फर्जी हैं और अभी भी जो आंकड़ों को दिखाया जा रहा है, जो दर्शाने की कोशिश की जा रही है, उसमें कहीं से भी सच्चाई नहीं है, क्योंकि जो आंकड़े हैं उनमें बीस फीसदी से भी ज्यादा बढ़ोतरी ही होगी, क्योंकि जिस तरीके का कहर कोरोना का bihar में देखने को मिला, जो बदहाल स्वास्थ्य व्यवस्था की तस्वीरें सामने आई, जाहिर सी बात है संक्रमित मरीजों के आंकड़ों में काफी ज्यादा इजाफा हुआ था। लगातार संक्रमित मरीजों के आंकड़े सामने आ रहे थे और मौत के आंकड़ों की बात करें तो उन्हें भी सामने लाया जा रहा था, लेकिन उसमें अस्पष्टता नहीं थी, उसमें सच्चाई नहीं थी। और एक दिन में चौबीस घंटे में अगर इस तरीके से सरकार की ही तरफ से आंकड़ों में इजाफा कर दिया जाए तो लाजमी है सवाल उठना। और विपक्ष की ओर से पहले ही इस बात की चर्चा की जा रही थी और जब इस तरह से आंकड़ों को पेश किया गया है तो अब पूरी तरीके से विपक्ष के तौर पर मजबूती से खड़ी आरजेडी और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव की ओर से सवाल पूछे जा रहे हैं और ये तक कहा जा रहा है कि आप पूरे तरीके से झूठ पर झूठ बोलते ही जा रहे हैं और एक झूठ को दबाने के लिए ना जाने कितने झूठ बोलेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहें News4Nation के साथ। नमस्कार।